आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, प्रश्न में पूछा है क्रोमियम परमाणु चौबीस का मूल अवस्था में सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। हमें यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं, हमें यह बताना है कि क्रोमियम का इनमें से कौन सा मूल अवस्था में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिया गया है। तो फ्रेंड्स, जो क्रोमियम होता है वह होता है, उसका प्रतीक होता है सी आर, तथा इसका जो परमाणु क्रमांक जेड होता है वह होता है चौबीस। फ्रेंड्स, जो क्रोमियम होता है वह डी ब्लॉक का एक तत्व है, डी ब्लॉक का एक धात्विक तत्व है। इसे हम संक्रमण धातु तत्व भी कहते हैं, संक्रमण धातु तत्व भी कहा जाता है। फ्रेंड्स, यदि हम क्लोर क्रोमियम का यदि हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो क्रोमियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, इलेक्ट्रॉनिक क्रोमियम का मूल अवस्था में इलेक्ट्रॉनिक जो विन्यास होता है वह होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D five तथा फोर एस वन। तो फ्रेंड्स, यदि हम क्रोमियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो पहली कक्षा में इसके दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरी कक्षा के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा तीसरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है वह होती है तेरह तथा जो चौथी कक्षा है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है एक। तो फ्रेंड्स, जो क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह होगा दो आठ तेरह एक। फ्रेंड्स, यहाँ पर यदि हम यहाँ एक चीज और देखें कि यहाँ पर देखा जाए कि यहाँ पर थ्री डी फोर और फोर एस टू क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्यों नहीं हुआ, क्योंकि फ्रेंड्स हमें यहाँ ऑप्शन में दिया गया है, जो ऑप्शन नंबर टू है उसमें हमें दिया गया है कि दो आठ बारह कॉमा दो। तो फ्रेंड्स, इसका यह मुख्य कारण यह है कि जो डी कक्षक होता है, यदि वह डी फाइव डी कक्षक के अंदर अधिकांशतः दस इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि इसके अंदर यदि हम देखें तो यह पूरित कक्षक होता है, पूरित डी कक्षक होता है, और यदि इस डी कक्षक के अंदर पांच इलेक्ट्रॉन होंगे तो यह अर्धपूरित डी कक्षक होगा, होगा। तो फ्रेंड्स, जो अर्धपूरित डी कक्षक होता है उसका जो स्थायित्व होता है वह अधिक होता है और पूरित डी कक्षक का भी स्थायित्व अधिक होता है। तो फ्रेंड्स, जो थ्री डी फोर होता है और जो थ्री डी फाइव होता है उसमें से डी फाइव कक्षक का जो स्थायित्व होता है वह अधिक होगा। अतः इस कारण से यहाँ हम थ्री डी फाइव भरते हैं और फोर एस वन लिखते हैं, ना कि यहाँ हम थ्री डी फोर और फोर एस टू लिखते हैं। Three D four four S two गलत होगा, three D five four S one इसका सही आंसर होगा। अतः जो हमारा सही ऑप्शन है वह होगा ऑप्शन ए दो आठ तेरह कॉमा एक। Thank you friends.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।